फ्रेंड्स, आज की ताज़ा खबर में आप सबों की स्वागत है। झारखंड की तमाम छोटी बड़ी खबरें आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। झारखंड की राज्यपाल द्रोपदी मुर्मू ने राम मंदिर निर्माण के लिए दिया दान। झारखंड की राज्यपाल द्रोपदी मुर्मू ने अयोध्या में बन रहे भव्य राम मंदिर के लिए दान दिया। उन्होंने शुक्रवार को मंदिर निर्माण के लिए इक्यावन हजार एक रुपये का चेक प्रदान किया। झारखंड में शुक्रवार से मंदिर निर्माण का कार्य निधि समर्पण अभियान की शुरुआत हुई है। राज्यपाल के निधि समर्पण अभियान के तहत यह राशि चेक के रूप में विश्व हिंदू परिषद के केंद्रीय उपाध्यक्ष जगन्नाथ शाही एवं आरएसएस के प्रांत सह कार्यवाह राकेश लाल को सौंपी। राज्यपाल से मिलने के बाद जगन्नाथ शाही ने कहा कि निधि समर्पण अभियान के तहत झारखंड के पच्चीस हजार गांवों को संपर्क कार्यक्रम चलाने का लक्ष्य रखा गया है। यह अभियान सत्ताईस फरवरी तक चलेगा। इसके लिए दो लाख कार्यकर्ताओं की पच्चीस हजार टोलियां बनाई गई है। उन्होंने इस अभियान के तहत मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से भी शीघ्र मिलने की बात कही है। के साथ अगली बड़ी खबर, झारखंड में खाद्य आपूर्ति विभाग का बड़ा खुलासा, दो पॉइंट छह लाख लोग फर्जी राशन कार्ड पर ले रहे थे खाद्य सामग्री। राज्य में गरीबों को मिलने वाली रा, सरकारी राशन में बड़े पैमाने पर गड़बड़ी उजागर हुई। यह हम नहीं बल्कि खाद्य आपूर्ति विभाग की सरकारी जांच रिपोर्ट कर रही है। विभाग द्वारा अब तक राज्य में कराए गए चार पॉइंट पचास लाख राशन कार्डों की जांच हुई। इनमें दो पॉइंट साठ लाख राशन कार्ड फर्जी मिले हैं। इन राशन कार्ड को आधार कार्ड के नंबर और में हेरफेर कर बनवाया गया था। साथ अगली बड़ी खबर, राज्य में बढ़ते साइबर अपराध पर हाईकोर्ट सख्त, चीफ जस्टिस को भी आया था फोन। राज्य में साइबर अपराध की बढ़ती घटना और अपराधियों के खिलाफ राज्य कार्रवाई नहीं होने पर हाईकोर्ट ने कड़ा रुख अपनाया है। शुक्रवार को एक जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए chief justice doctor Ravi Ranjan और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने झारखंड सरकार को विस्तृत जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। अदालत में प्रवर्तन निदेशालय और आयकर विभाग को भी प्रतिवादी बनाते हुए दोनों से उनतीस फरवरी तक जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। के साथ अगली बड़ी खबर, जेल में बंद हत्यारोपी के पास मिला मोबाइल फोन और सिम, सहयोगी करने वाले पुलिसकर्मियों की जांच। होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागृह में बंद हत्यारोपी कैदी शहनवाज हुसैन के पास से जेल प्रशासन ने शुक्रवार को एक मोबाइल और सिम कार्ड बरामद किए। इस मामले में जेल प्रशासन ने ड्यूटी पर तैनात सिपाही विद्या प्रसाद वाहिनी और राजेश सिंह को भी दोषी मानते हुए उनके अलावा शहनवाज के खिलाफ खेलगांव थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई है। जेल अधीक्षक ने बताया कि शहनवाज को सेल में बंद किया गया है। सुबह चेकिंग के वक्त वह फोन पर बात करते दिखा। मोबाइल के बारे में पूछताछ करने पर उसने कुछ भी नहीं बताया। जेल प्रशासन इस बात की जांच कर रहा है इसकी मोबाइल उनके पास कैसे पहुंचा, कैदी के पास मोबाइल पहुंचने में कौन कौन पुलिसकर्मी शामिल है। जिन पुलिसकर्मियों की इसमें संलिप्तता रहेगी उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। के साथ अगली बड़ी खबर, बीएसएफ में नौकरी दिलाने के नाम पर लाखों की ठगी, कुरियर एजेंट बनकर पुलिस ने फर्जी आईजी को दबोचा। बोकारो में बीएसएफ में नौकरी दिलाने के नाम पर लाखों की ठगी करने के आरोपी को पुलिस ने बड़े ही नाटकीय अंदाज में गिरफ्तार किया है। एक कुरियर एजेंट बनकर पुलिस बिहार के भागलपुर पहुंची और आरोपी के धर दबोचा। आरोपी मानव राज शर्मा खुद के बीएसएफ का अधिकारी बताकर नौकरी देने के नाम पर युवाओं से रुपये ठगता था। आरोपी मानव राज को गिरफ्तार करने के लिए बोकारो से बलीडीह पुलिस का एक अधिकारी और एक जवान पिछले एक सप्ताह से भागलपुर में कैंप किए हुए थे। के साथ अगली बड़ी खबर, मेडिकल कॉलेज एडमिशन मामला, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री से रांची के सांसद करेंगे दाखिले शुरू करने की मांग। एडमिशन नहीं हुआ तो राज्य के 300 डॉक्टर का होगा नुकसान। राज्य के मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री के बाद रांची के सांसद संजय सेठी ने भी केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन से मिलकर नए मेडिकल कॉलेजों में एडमिशन प्रक्रिया शुरू कराने की मांग करेंगे। आईएमए के अनुरोध पर सांसद ने कहा कि मेडिकल कॉलेजों में एडमिशन प्रक्रिया का बाधित होना अच्छा नहीं है। के साथ अगली बड़ी खबर, गर्भवती पत्नी की पत्थर से कुचकर हत्या, रात भर शव के पास बैठा रहा पति। हरिहर ओपी क्षेत्र के मांझी गांव स्थित नावडी हावा टोला में गुरुवार की रात एक गर्भवती महिला को उसके पति ने पत्थर से कुचकर मार डाला। पत्नी सीमा की हत्या के बाद आरोपी अरुण राजवार पूरी रात शव के पास ही बैठा रहा। सुबह होने पर उसने पुलिस के सामने आत्मसमर्पण कर दिया। सीमा का मायका बरडीहा थाना क्षेत्र के कोल्हुआ में है। उसके पिता मुमरी राजवार ने पुलिस को बताया कि अरुण ने दहेज नहीं देने पर उनकी बेटी की हत्या की है। उन्होंने कहा कि बेटी को दहेज के लिए हमेशा प्रताड़ित किया जाता था। दामाद की ओर से दहेज के तौर पर हमेशा पचास हजार रुपये की मांग की जा रही थी।
के साथ अगली बड़ी खबर, झारखंड में कोरोना 290 दिन में 50 लाख सैंपल की हुई जांच, सबसे ज़्यादा इकतीस हज़ार छः सौ तिरानवे संक्रमित रांची में और सबसे कम एक हज़ार चार सौ सोलह मरीज चतरा में मिले हैं। झारखंड में कोरोना जांच के लिए सैंपल की संख्या 50 लाख पार कर गया है। जांच का ये आंकड़ा 290 दिन में पूरा हुआ है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी बुलेटिन के मुताबिक गुरुवार तक पचास लाख छः हज़ार दो सौ तैंतीस सैंपल की जांच अब तक की गई है। इसमें एक लाख सत्रह हज़ार तीन सौ चौरासी संक्रमित मिले हैं, जबकि चार लाख अट्ठासी हज़ार आठ सौ चौरासी सैंपल की रिपोर्ट निगेटिव आई है। अभी तक सबसे ज़्यादा इकतीस हज़ार छः सौ तिरानवे संक्रमित मरीज रांची में और सबसे कम एक हज़ार चार सौ सोलह संक्रमित मरीज चतरा में मिले हैं। के साथ अगली बड़ी खबर, कांग्रेस के मार्च पर बीजेपी का पलटवार। प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा, ढोंग बंद करके सरकार किसानों के हित की योजनाएं शुरू करे। रांची में कांग्रेस कृषि कानून के खिलाफ राजभवन मार्च कर रही बीजेपी ने कांग्रेस के इस प्रदर्शन पर पलटवार किया है। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा कि कांग्रेस के लोग राजभवन के पास विधवा विवाह करने पहुंच रही है। उन्होंने कहा, राज्य सरकार ने किसानों की पीठ में छुरा घोंपने का काम किया है। के साथ अगली बड़ी खबर, मौसम का मिजाज, तीन दिन तक सताएगी ठंड, 18 जनवरी से 4 डिग्री सेल्सियस बढ़ेगा न्यूनतम तापमान। रांची में इस सप्ताह न्यूनतम तापमान के गिरने का सिलसिला लगातार जारी है। गुरुवार को रांची का तापमान 8.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो सामान्य तापमान से 1.5 डिग्री सेल्सियस कम है। इसके कारण एक बार फिर रांची में सर्दी बढ़ गई है। धूप दिखाने के बाद भी लोगों में कनकनी से राहत नहीं मिल रही है। मौसम विज्ञान केंद्र रांची के मुताबिक अगले तीन दिनों तक रांची वासियों को ठंड से राहत नहीं मिलेगी। 18 जनवरी से न्यूनतम तापमान में चार, तीन से चार डिग्री सेल्सियस बढ़ोतरी की संभावना है। के साथ अगली बड़ी खबर, Corona दुनिया में नेपाल ने भारत में बनी कोविशील्ड वैक्सीन की मंजूरी दी। जर्मनी 20 लाख केस वाला दसवां देश बना। नेपाल ने ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका की कोविशील्ड वैक्सीन को मंजूरी दे दी है। नेपाल सरकार ने शुक्रवार को इसकी मंजूरी दी। यह वैक्सीन भारत का सीरम इंस्टीट्यूट बना रहा है। इस बीच यूरोप में कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। जर्मनी 20 लाख केस वाला दुनिया का दसवां देश बन गया है। फ्रांस ने भी एयर ट्रैवल के लिए नए नियम बनाए हैं।
के साथ अगली बड़ी खबर, गांधी परिवार पर तंज, हरसिमरत बोली राहुल किसानों पर घड़ियाली आंसू ना बहा, इंदिरा भी पंजाबियों को खालिस्तानी कहती थीं। किसान आंदोलन के बीच राजनीतिक बयानबाजी में शुक्रवार को इंदिरा गांधी का जिक्र भी आया। अकाली दल की नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री हरसिमरत कौर बादल ने राहुल गांधी को तंज कसा। हरसिमरत ने सोशल मीडिया पर राहुल के लिए लिखा, पंजाबियों को खालिस्तानी कहने पर घड़ियाली आंसू बहाने से पहले बताएं कि आपकी दादी ने पंजाबियों के लिए यही शब्द क्यों बोले थे। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।